Hello everyone, good morning and welcome back to this channel English Web Academy. इस वीडियो में हम ssc CHSL के जो cgl और chsl के पेपर्स होने वाले हैं उसके लिए इंग्लिश के प्रैक्टिस सेट कर रहे थे। प्रैक्टिस सेट नंबर वन कर लिया है, यहाँ पे हम लोग प्रैक्टिस सेट नंबर टू करेंगे। इसमें जितने सारे क्वेश्चंस होंगे वो सभी के सभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस होंगे ssc के। ओके, तो अभी जो chsl जो 2020 का पेपर हुआ था अप्रैल 2021 में, उसके फर्स्ट शिफ्ट का पेपर यहाँ पे हम सॉल्व करने वाले हैं। इसमें इससे आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा आने होने वाले एग्जाम्स के लिए। ओके, तो आप वोकैबुलरी के लिए daily the Hindu editorial vocabulary भी का PDF डाउनलोड कर सकते हैं। उसके लिए हमारे Telegram को ज्वाइन कर ले, लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और एडिटोरियल वोकैब्स नाम है चैनल का वन, यहाँ से जाके आप सर्च करके भी इसे ज्वाइन कर सकते हैं। तो यदि अब तक आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के पास भी शेयर करें। शुरू करते हैं आज का वीडियो और फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, select the most appropriate synonym of the given word. यहाँ पे हमें साइनोनिम बताना है जो गिवन वर्ड दिया गया है आपका प्रूडेंट। आपका ऑप्शंस हैं reckless, rude, hasty and cautious. Okay, then prudent का वर्ड मीनिंग होता क्या है उसके अनुसार ही तो आप वर्ड मीनिंग इसमें सिमिलर वर्ड मीनिंग ढूंढ पाएंगे। प्रूडेंट it means कि विवेकपूर्ण इसे कह सकते हैं हम। विवेकपूर्ण का मतलब होता है सावधान के लिए भी हम इसका यूज करते हैं, सावधान जो अटेंटिव हो। ओके, तो ऑप्शन है रेकलेस। रेकलेस का मतलब होता है लापरवाह। ओके, लापरवाह या फिर असावधान। ओके, जो सेकंड वर्ड है यहाँ पे rude. Okay, rude it means कि वो कठिन के लिए यूज किया जाता है, बेढंगा व्यवहार के लिए। हेस्टी का मतलब होता है जल्दी, और फोर्थ जो वर्ड है कॉशियस का मतलब होता है ध्यानपूर्वक। ओके, ध्यानपूर्वक। तो अब आपको यहाँ से सिमिलर वर्ड मीनिंग आपको देखने को मिलेगा, विवेकपूर्वक या फिर सावधान पूर्वक, ध्यानपूर्वक। ये जो ऑप्शन फोर्थ है यही करेक्ट ऑप्शन है क्योंकि ये दोनों सिमिलर वर्ड मीनिंग रखते हैं। Okay, option first, second and third जो है वो इनकरेक्ट है, तो option fourth is the correct one of this given word prudent. Okay, correct synonym of the given word is cautious, option fourth. Next word देखते हैं, select the incorrectly spelled word. Okay, इसमें इनकरेक्ट कौन सा वर्ड है इसको हम इसमें बताना है। वर्ड है आपके इंस्पायर। तो इंस्पायर को वर्ड को देखते हैं, इंस्पायर बिल्कुल करेक्ट है, I N S P I R E. Inspire का मतलब वो होता है एक दूसरे से, दूसरे के प्रति थोड़ा अपने विचार को उच्च करना और उससे इनकरेज प्राप्त करना। इंस्टॉल का मतलब होता है स्थापित करना, और इन इंस्टॉल का जो वर्ड मीनिंग है यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट है, I N S T A double L. Fourth word है इनस्टीड। ओके, के बावजूद होता है, तो इनस्टीड का मतलब भी यहाँ पे यह बिल्कुल करेक्ट है, I N S T A D होता है, करेक्ट वर्ड मीनिंग है। इंस्टेंस का यहाँ पे वर्ड मीनिंग को देखिए तो ऑप्शन थर्ड ही जो है वो करेक्ट है, यानी कि इसका जो वर्ड मीनिंग है वो इनकरेक्ट है। इंस्टेंस का वर्ड मीनिंग होता है आपको I N S T A N C E होता है, जो कि यहाँ पे एस ई दिया गया है। ओके, तो इस इस चीज को हमेशा पूछा जाता है, इसे आप ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट वर्ड की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, select the option which means as the same as the group of the given word, यानी कि जिसे वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन कहा जाता है। और आपके दिया गया है a place where Buddhist monk live, यानी कि जहाँ बुद्धिस्ट मॉन्क्स रहते हैं, संन्यासी, मॉन्क्स यानी संन्यासी होता है, बुद्धिस्ट बौद्ध धर्म के जो गुरु रहते हैं, उस जगह को क्या कहा जाता है। आपके ऑप्शंस है stupa, pagoda, monastery and temple. Temple तो काफी कॉमन कॉमन वर्ड है, इसका मतलब होता है मंदिर, सभी का मतलब मंदिर ही होता है। स्तूपा जो होता है वो यह बुद्धिस्ट से रिलेटेड है, ठीक है, बुद्ध से रिलेटेड है, या मंदिर होता है, बुद्ध बौद्ध धर्म में जो टेम्पल जैसा बनाया जाता है उसे कहते हैं स्तूपा। ओके, तो यह तो नहीं होगा, टेम्पल तो मंदिर होता है नॉर्मल, सभी जानते हैं। अब बचा सेकंड, यह भी पैगोडा होता है। एक आप लोगों ने ब्लैक पैगोडा का नाम सुना होगा जो कि उड़ीसा में स्थित है, ओके, जिसे हम कहते हैं सूर्य मंदिर। ओके, सूर्य मंदिर, तो उसे पैगोडा कहते हैं। यह भी मंदिर जैसा होता है, लेकिन जो मोनेस्ट्री होता है इसको मठ कहा जाता है, और मठ कहा जाता है जहाँ के बौद्ध मॉन्क्स जो होते हैं वो रहते हैं। ओके, तो option third is the correct one. Next question को देखते हैं, select the correct passive form. यहाँ पे हमें पैसिव फॉर्म को चूज करना है। आपका जो दिया गया है sentence, the prisoners of the jail have woven their carpets. Okay, तो पैसिव वॉइस में एक्टिव टू पैसिव में चेंज करने के लिए आप सभी जानते होंगे, सबसे पहले हम ऑब्जेक्ट को ढूंढते हैं, ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट के रूप में बनाते हैं और सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट के रूप में ले जाके बना देते हैं और उसके पहले बाई का यूज करते हैं, और जो सेंटेंस रहता है उसके अनुसार जो सेंटेंस रहता है तो सेंटेंस को भी चेंज करते हैं। सबसे पहले सेंटेंस को देखते हैं, सब्जेक्ट हो, द प्रिजनर यहाँ पे सब्जेक्ट है, the prisoners of this jail have woven these carpets. तो यहाँ पे जो यहाँ हैव आप जानते हैं प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है यहाँ पे। ओके, हैव लगा हुआ है, तो इसको जब हम पैसिव में चेंज करेंगे तो हैव प्लस बीन का यूज करेंगे और प्लस वर्ब का तीसरा फॉर्म। अब इसे देखेंगे यह किस सेंटेंस में है, सिर्फ यहाँ वेयर है यह नहीं होगा, यहाँ पे भी नहीं होगा, यहाँ पे वर्ब का सेकंड फॉर्म है। अब दो ऑप्शंस बचते हैं जिसमें हैव बीन प्लस वर्ब का तीसरा फॉर्म यूज किया गया है। ओके, तो सबसे पहले ऑब्जेक्ट यहाँ पे कौन सा है, तो यहाँ पे दीज कारपेट्स जो है वो ऑब्जेक्ट है, तो इसी से सेंटेंस स्टार्ट होगा। तो दीज कारपेट्स ऑप्शन वन में है, these carpets have been woven by the prisoners, यानी कि प्रिजनर्स मतलब होता है कैदी, तो कैदियों के द्वारा, तो इसीलिए जो ऑप्शन फर्स्ट जो है करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है living in a fool's paradise. तो इसका मतलब क्या होता है, आपको मीनिंग पता होगा तभी तो आप यहाँ पे करेक्ट इडियम का वर्ड मीनिंग ढूंढ पाएंगे। ओके, Living in a fool's paradise, इसका मतलब होता है जैसे कि कोई भ्रम में रहना, इसे हम कह सकते हैं भ्रम में रहना, ख्याली ख्यालों में रहना, भ्रम में रहना कह सकते हैं इसे। ओके, अब वर्ड मीनिंग यहाँ पे ढूंढ सकते हैं, यहाँ पे कौन सा वर्ड मीनिंग इसका करेक्ट होगा। तो सेकंड वर्ड को देखते हैं। सेकंड जो यहाँ पे ऑप्शन है to believe wrongly that your situation is good, यानी कि अपने सिचुएशन को ऐसा महसूस करना कि यह अच्छा है, तो यह आपका बिलीव जो है वो गलत रहता है, तो इसी को कहते हैं भ्रम में रहना। Okay, option second is the correct one. Next है, यहाँ पे हमें अप्रोप्रिएट एंटोनिम बताना है और आपका वर्ड है रिसॉल्व, और ऑप्शन है agree, analyse, refuse and decide. तो रिसॉल्व का मतलब होता क्या है? रिसॉल्व का मतलब होता है हल करना, कोई सॉल्यूशन हो, कोई किसी चीज का सॉल्यूशन करना, हल करना कहलाता है। ओके, तो एग्री ऑप्शन है मतलब होता है सहमति, सहमत होना। एनालाइज का मतलब होता है विश्लेषण, ओके विश्लेषण सभी जानते हैं। रिफ्यूज का मतलब होता है मना करना, और जो फोर्थ ऑप्शन है डिसाइड का मतलब होता है निर्णय लेना। ओके, तो अब यहाँ से देख सकते हैं एक जो बात है यहाँ पे हॉल करना, और हॉल करने का ऑपोजिट क्या हो जाएगा, मना करना। तो इसमें ऑपोजिट ढूंढना था, तो ऑप्शन थर्ड जो है वो करेक्ट आंसर होगा, रिफ्यूज। रिसॉल्व का जो करेक्ट एंटोनिम होगा वो होगा आपका रिफ्यूज। नेक्स्ट वर्ड की तरफ बढ़ते हैं और नेक्स्ट वर्ड देखते हैं। नेक्स्ट यह वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का क्वेश्चन है और आपका जो सेंटेंस है वो है speed greater than that of sound, यानी कि जो साउंड है उससे भी तेजा तेज आवाज जो होता है उसे क्या कहते हैं। ऑप्शन है सबसोनिक। सबसोनिक आप जानते हैं एयर जो वायुयान उड़ता है उसकी आवाज के लिए सबसोनिक वर्ड का यूज करते हैं। ओके, तो यह तो ऑप्शन नहीं होगा। कैकोफोनिक यानी कि बहुत अनप्लीजेंट, इसे हम कह सकते हैं अनप्लीजेंट साउंड, या बहुत बेकार साउंड के लिए जो अप्रिय हो उसके लिए यूज करते हैं हम कैकोफोनिक का। ओके, अब बचा आपके थर्ड ऑप्शन सुपरसोनिक और हार्मोनिक। हार्मोनिक का भी यूज करते हैं हम साउंड के लिए ही, लेकिन यह भी करेक्ट आंसर नहीं होगा, यह वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है, यह याद करने की चीज है। सुपरसोनिक होता है जो सबसे तेज, मतलब कि ग्रेटर साउंड के लिए यूज किया जाता है। ओके, ग्रेटर साउंड, तो इसीलिए आपका जो ऑप्शन थर्ड जो है वो करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। एट नंबर क्वेश्चन है select the correct indirect form. यह नरेशन का क्वेश्चन है, नरेशन, और सेंटेंस दिया गया है यहाँ पे, the gardener said to the children please do not pluck any flower. एक चीज को ध्यान में रखेंगे, जब भी नरेशन बनाएंगे नरेशन तो इसको प्लीज को चेंज किया जाता है you are requested to. Okay, requested to में आपको चेंज किया जाता है। ओके, आप यहाँ पे देखेंगे रिक्वेस्टेड किसमें यूज किया गया, ऑर्डर नहीं होगा, टोल्ड नहीं होगा, अब दो में बचा है रिक्वेस्टेड। ओके, तो the gardener requested to, request के साथ हमेशा टू का यूज किया जाता है, तो ऑप्शन फर्स्ट जो है इसके देखते हैं टू चिल्ड्रन प्लीज do, यहाँ पे प्लीज का भी एक एक्स्ट्रा यूज किया कर दिया गया है, तो यह तो बिल्कुल गलत है क्योंकि यहाँ प्लीज भी और रिक्वेस्ट भी दोनों का यूज किया गया है। तो ऑप्शन सेकंड ही जो है वो ऑप्शन के अनुसार सही है, the gardener requested the children not to pluck any flowers. तो option second is the correct one. Next question की तरफ देखते हैं। यह ग्रामेटिकल एरर का क्वेश्चन है जिसे हम कॉमन एरर भी कहते हैं। ओके, कॉमन एरर। इस सेंटेंस में आपको एरर ढूंढना है, कहाँ पे एरर है। Electric heaters were providing to all the officers at the guest house. Okay, यानी कि इलेक्ट्रिक हीटर्स प्रोवाइड किया गया, तो यह किस प्रकार का सेंटेंस बनता है? यहाँ पे देखने पे यह पैसिव सेंटेंस बनता है। ओके, और पैसिव सेंटेंस में आप जानते हैं किसी भी वर्ब के बाद हमेशा यानी कि is, are, am, was, were जो भी हो हेल्पिंग वर्ब, उसके बाद वर्ब का तीसरा फॉर्म यूज करते हैं। इसके सेकंड पार्ट को यहाँ पे देखते हैं, वेयर प्रोवाइड प्रोवाइड है। ओके, तो इसीलिए जो है वेयर प्रोवाइडेड होगा। यहाँ पे हम क्या यूज करेंगे, वेयर के साथ पैसिव वॉइस में प्रोवाइडेड ना कि प्रोवाइडिंग। ओके, तो ऑप्शन जो है वो फोर्थ ही करेक्ट है क्योंकि इसी में एरर है, यहाँ वेयर प्रोवाइडिंग ना होकर वेयर प्रोवाइडेड होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे गिवन जो अंडरलाइन सेंटेंस किया गया है गिव, उसे हमें इंप्रूव करना है। Okay, meaning of the idiom, sorry यहाँ पे जो ईडियम दिया गया है अंडरलाइन किया गया है, यह ईडियम है आपको ए फार क्राई, और इसका करेक्ट वर्ड मीनिंग हमें यहाँ पे बताना है। ऑप्शन है very easy, very distant, very near, very fast. तो आप एक प्रकार से यहाँ सेंटेंस को पढ़ेंगे भी तो इस तरीके से आप इसे सॉल्व कर सकते हैं। The era eradication of corona virus is still a far cry. Okay, तो यहाँ पे देखेंगे वर्ड मीनिंग, तो द इराडिकेशन, इराडिकेशन का मतलब होता है खात्मा। यह भी वर्ड काफी इंपॉर्टेंट है, खात्मा, जड़ से खत्म करने के लिए हम इसका यूज करते हैं, जड़ से खत्म करना। तो जड़ से खत्म करने में कोरोना वायरस अभी क्या है, एक लंबा दूरी, अभी लंबा समय बचा है, तो इसलिए यहाँ पे सेकंड वर्ड को देखते हैं वेरी डिस्टेंट, यानी कि डिस्टेंट का मतलब होता है दूर, तो अभी एक लंबा समय है यानी कि काफी दूर है। तो ऑप्शन सेकंड ये है, ये जो है वो करेक्ट है, a far cry. Okay, next word देखते हैं, यहाँ पे फिल इन द ब्लैंक्स है और यहाँ हमें भरना है। सबसे पहले ही ब्लैंक है, okay, of adulteration food stuff being sold in the market. Okay, very, aware, cautious और बिवेयर, चार ऑप्शंस है। आप सबसे पहले यहाँ पे देखेंगे ऑफ लगा हुआ है, ओके, और यहाँ जान जागरूक होने के लिए यूज करेंगे, तो या ये ही अवेयर और बिवेयर और कॉशियस, ये तीन ऑप्शन ही हैं जो कि यहाँ पे सूटेबल हो सकते हैं, लेकिन कॉशियस वर्ड जो है यहाँ पे नहीं यूज कर सकते। ओके, अवेयर का यूज जागरूक के लिए किया जाता है, लेकिन अवेयर के बाद ऑफ का यूज नहीं किया जाता है। ओके, बिवेयर के साथ हमेशा ऑफ का यूज किया जाता है, beware of. Okay, beware plus of, तो यहाँ ऑफ लगा है इसलिए ऑप्शन फोर जो है वो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे होगा। इस तरीके से हम यहाँ फिल इन द ब्लैंक्स को भर देंगे, तो option fourth is the correct option. Next question है, यहाँ पे देखते हैं क्या है। यहाँ पे जो है ग्रामेटिकल एरर हमें बताना होगा और आपका जो सेंटेंस है वो है why did not you submitted your project on time.
इसको सॉल्व करने के लिए आपको एक चीज़ की जानकारी होनी चाहिए। जब भी आप टेंस पढ़ेंगे तो टेंस में आप लोगों ने नियम पढ़ा होगा, तो टेंस में ये नियम है कि जब भी अब जैसे प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस हो या फिर पास्ट इंडिफिनिट टेंस हो, इसको जब हम इंट्रोगेटिव सेंटेंस में चेंज करते हैं तो डू या फिर डज का यूज करते हैं, और इसमें जो है वो यूज करते हैं आपका डीड का। तो एक बात ध्यान में रखेंगे, जब डीड का यूज कर देंगे तो उसके बाद आने वाला वर्ब अपना फर्स्ट फॉर्म में होता है, जो कि इसके पहले सेकंड फॉर्म में रहता है। और यहाँ पे भी जो वर्ब होगा वो हमेशा फर्स्ट फॉर्म में रहता है डू और डज यूज हो जाने के बाद। यहाँ पे देखते हैं why did not you submitted, यहाँ वर्ब का सेकंड फॉर्म का यूज किया गया है और यहाँ डिड का भी यूज किया गया है, तो डबल पास्ट नहीं होता है। तो इस तरीके से यहाँ सबमिटेड ना होकर यहाँ पे क्या होगा, सबमिट का यूज करेंगे तब सेंटेंस करेक्ट होगा। Option fourth is the correct one. यहाँ इसी पार्ट में एरर है, यहाँ सबमिटेड नहीं होगा, सबमिट होगा। तो इस तरीके से इसे सॉल्व करते हैं और ग्रामर के इस नियम को भी आप अच्छे तरीके से ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे नो सब्स्टिट्यूशन है, यानी कि यहाँ पे जो भी है यहाँ पे दिया गया है इसको आपको सब्स्टिट्यूट करना है अगर कुछ एरर है तो। सेंटेंस है Supriya as well as her friends have gone off a trekking expedition. Options है आपके, चार ऑप्शंस दिए गए हैं। ये जो अंडरलाइन किया गया है इसी को आपको सॉल्व करना है, इसमें कुछ एरर दिया गया है। तो एक चीज का आप यहाँ पे ध्यान देंगे, as well as, okay, as well as, इसके साथ जो जो दो यहाँ पे नाउन यूज किए जाते हैं, एक नाउन पहले यूज किया जाता है और एक नाउन बाद में यूज किया जाता है, जनरली नाउन यदि हो तो। तो उसके बाद आने वाला वर्ब जो होगा वो फर्स्ट नाउन के अनुसार होगा। तो फर्स्ट नाउन यहाँ पे क्या है, फर्स्ट जो सब्जेक्ट है वो क्या है, ऑब्जेक्ट। सॉरी यहाँ पे नाउन ना करके यहाँ पे सब्जेक्ट कर लेंगे, सॉरी इसको सब्जेक्ट हम कर लेंगे, सब्जेक्ट कर लेंगे नाउन ना करके। तो सब्जेक्ट फर्स्ट, सब्जेक्ट फर्स्ट है सुप्रिया, और सुप्रिया किस प्रकार का सब्जेक्ट है, सुप्रिया सिंगुलर सब्जेक्ट है। सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ क्या होता है, सिंगुलर वर्ब, और यहाँ पे हैव का यूज किया गया है। तो हैव किसके लिए यूज किया जाता है, प्लूरल के लिए यूज किया जाता है। तो इसके जगह पे जगह पे हम हैज का यूज करेंगे। अब ऑप्शन देखते हैं, यहाँ नो सब्स्टिट्यूट तो नहीं होगा क्योंकि इसमें कुछ ना कुछ तो एरर है ही। हैव तो होगा नहीं, आर होगा नहीं, ये भी पास, ये भी प्लूरल है, ये भी प्लूरल है। फर्स्ट ऑप्शन को देखते हैं, हैज गॉन ऑन, यही सिंगुलर है क्योंकि सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ सिंगुलर वर्ब, यही रूल ही है, सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ सिंगुलर वर्ब इसी तरह तरीके से यूज किया जाता है, और प्लूरल सब्जेक्ट के साथ प्लूरल वर्ब का यूज करते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, और नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे आपको चूज करेक्ट साइनोनिम यानी कि सिमिलर वर्ड बताना है, और वर्ड है स्ट्रेच, और ऑप्शन है आपके एक्सटेंड, सीज, क्लोज और कंप्रेस। तो स्ट्रेच का मतलब क्या होता है, स्ट्रेच का मतलब होता है खिंचाव या फिर खींचना, इसके लिए यूज करते हैं हम स्ट्रेच का। जैसे कोई एक रबड़ है इतना सा बड़ा और इसको खींच के इतना बड़ा कर दिया, तो इसमें क्या है, स्ट्रेच है, ठीक, इसे खिंचाव कहते हैं।
अब ऑप्शन है एक्सटेंड सीज। सीज का मतलब क्या होता है, उसे जकड़ लेना, जकड़ने के लिए यूज करते हैं। तो यह तो निगेटिव वर्ड हो गया, या इसका क्या हुआ, एंटोनिम हो गया, तो यह नहीं होगा, यानी कि अपोजिट वर्ड मीनिंग। क्लोज यानी कि बंद होता है, यह भी ऑप्शन नहीं होगा। फोर्थ ऑप्शन है कंप्रेस का मतलब होता है दबाना, दबा के छोटा करना, कम करना। ओके, ऑप्शन फोर्थ हो गया कंप्रेस। एक्सटेंड जो ऑप्शन वन है एक्सटेंड, एक्सटेंड का मतलब होता है आपको खिंचाव या फिर बढ़ना, बढ़ने के लिए यूज करते हैं। इस वर्ड के बहुत सारे सिनोनिम भी यूज किए जाते हैं, जैसे इनलार्ज का यूज कर सकते हैं हम, इंक्रीज का यूज कर सकते हैं स्ट्रेच के जगह, एक्सटेंड के जगह पे, या फिर एक्सपेंशन जो वर्ड आता है एक्सपेंशन का यूज कर सकते हैं। ओके, तो इतने सारे वर्ड्स जो है वो सब सिमिलर है, इनका मतलब होता है खिंचाव या फिर बढ़ना, तो इसीलिए ऑप्शन फर्स्ट जो है होगा करेक्ट होगा, स्ट्रेच का सिनोनिम। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और यहाँ पे पारा जंबल्ड का क्वेश्चन यहाँ पे आ गया है और इसको कैसे सॉल्व करते हैं इसको मैंने बताया था। तो सबसे पहले आपको ऑप्शंस देखते हैं, या तो ए से स्टार्ट होगा, डी बी सी, यानी कि सभी से स्टार्ट होगा। यदि आप फर्स्ट सेंटेंस को पकड़ पाएंगे तो आपका आंसर जो होगा आपको करेक्ट आंसर मिल जाएगा। सबसे पहले सेंटेंस को पढ़ना शुरू करते हैं। देखते हैं यहाँ पे this flight takes place on a hot summer day. This flight यानी कि किसी फ्लाइट के बारे में बात किया जा रहा है, तो ये आप यहाँ से पकड़ सकते हैं, यानी कि इससे पहले भी कुछ बातें कही गई हैं, यानी कि किसी फ्लाइट के बारे में बात कहा जा रहा है यहाँ पे जब, तो यानी कि इससे पहले कुछ कही गई होगी, तो इसलिए सबसे पहले स्थान पे ए नहीं होगा, तो यहाँ से ऑप्शन वन को काट देते हैं जो कि ए से स्टार्ट है। अब देखते हैं डी से जो सेकंड नंबर ऑप्शन स्टार्ट है, the queen is the mother of the entire population of the colony of ants, यानी कि कोई क्वीन के बारे में बात किया जा रहा है। ओके, ऑप्शन डी से जो स्टार्ट है, यानी कि कहा रहा है कि the queen is the mother of the entire population of the colony of ants, यानी कि एंट्स के कॉलोनी में जितने सारे जो पॉपुलेशन है यानी कि जनसंख्या है एंट्स का, उसकी मदर क्या होती है, एक क्वीन होती है। यहाँ पे आपको सब्जेक्ट मिल गया है द क्वीन. ओके, अब इसी से रिलेटेड जितने सारे हैं, इस यहाँ पे आपको नाउन मिल गया और नाउन के बाद क्या यूज किया जाता है उसके बदले में प्रोनाउन। तो अब आप देखेंगे यहाँ पे, यहाँ पे प्रोनाउन का यूज किया गया है, इट का, यहाँ पे दिस का यूज किया गया है, तो इसलिए सबसे फर्स्ट प्लेस पे ये डी ऑप्शन होगा। तो सेकंड नंबर ऑप्शन जो है वो करेक्ट है बिकॉज और बाकी सारे ऑप्शन जो है वो डी से स्टार्ट ही नहीं है। अब आप इसको करेक्ट कर सकते हैं, डी के बाद बी ऑप्शन आएगा, it has a pair of wings but bites them off after it wedding flies, यानी कि इनके पास पंख होते हैं, पंखों का एक पेयर होता है, जोड़ा होता है, और ये काटती हैं, यानी कि बाइट्स काटती हैं और उड़ जाती हैं। तो इस यह सेंटेंस जो है सेट बैठ रहा है, इसलिए ऑप्शन सेकंड जो है वो करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। यहाँ पर इसमें मिस स्पेल्ड वर्ड बताना है और वर्ड है टेरिफ, सर्जेंट, पैराच्यूट और पार्टनर। पार्टनर वर्ड मीनिंग बिल्कुल करेक्ट है, कॉमन है, सभी को याद होगा पार्टनर का वर्ड मीनिंग। पैराच्यूट भी बिल्कुल करेक्ट है, सर्जेंट भी बिल्कुल करेक्ट है, लेकिन ऑप्शन वन देखते हैं टेरिफ। टेरिफ में कहाँ पे एरर है आपको, T A R I double F होता है, जबकि यहाँ पे डबल आर दिया गया है, तो यही इनकरेक्ट था। ओके, ऑप्शन फर्स्ट करेक्ट है। अब नेक्स्ट जो है यहाँ पे आपको नो सब जो अंडरलाइन दिया गया है इसको सब्स्टिट्यूट करना है, या अगर कहीं पे एरर है तो। और सेंटेंस है आपका the house has been auction before we reach here. आप लोगों को मैंने बताया था जब भी हैज बीन का यूज होगा तो उसके बाद वर्ब का तीसरा फॉर्म आएगा, और इसे क्या कहते हैं, इसे हम पैसिव फॉर्म में ही यूज करते हैं। ओके, तो हैव बीन के बाद वर्ब का तीसरा फॉर्म यूज किया जाता है पैसिव फॉर्म में। अब देखिए द हाउस हैज बीन और यहाँ पे ऑक्शन का यूज किया गया है, ऑक्शन वर्ब का फर्स्ट रूप है और वर्ब इसका थर्ड फॉर्म क्या होगा, होगा auction. Okay, A U C T I O N E D. तो ऑप्शन इस तरीके से ढूंढेंगे कहाँ है हैज बीन ऑक्शनड, तो हैज बीन के जगह पे हम यहाँ पे एक और बात को ध्यान में रखेंगे, जब भी सेंटेंस या पास्ट सेंटेंस पास्ट टेंस में है तो यहाँ पे हैज का भी यूज नहीं करेंगे हम, इसके जगह पे हैड का यूज करेंगे। पास्ट टेंस में कैसे पता चला, यहाँ पे जो बिफोर यानी कि पहले जो क्रिया पहले हो चुकी है, वी रीच्ड देयर, रीच्ड क्या है, वर्ब का सेकंड फॉर्म है और यह पास्ट टेंस में है, इसलिए यहाँ पे भी जो हैज के जगह पे हम हैड का यूज करेंगे। तो हो जाएगा आपका correct sentence had plus been plus auctioned. Okay, तो ऑप्शन फोर्थ नंबर ही करेक्ट होगा क्योंकि इसी में यह दिया गया है हैड बीन ऑक्शनड। ओके, अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, यह भी पारा जम्बल्ड है, यानी कि इसमें भी आपको अरेंज करना है सेंटेंस को। ये सेंटेंस अरेंज करने का क्वेश्चन दो पूछा जाता है। ओके, अब देखते हैं इसको भी उसी प्रकार से पढ़ते हैं। सबसे पहले सब्जेक्ट ढूंढते हैं जो कि किसी सेंटेंस के लिए स्टार्ट हो सकता है। यहाँ पे देखें, यदि डी से स्टार्ट होगा sentence, one day an old man came to the jungle, यानी कि बात किया जा रहा है one day an old man came to the jungle, यानी कि एक बूढ़ा व्यक्ति एक जंगल में गया, तो लग रहा है कि कोई कहानी स्टार्ट हो रहा है, तो इसलिए फर्स्ट प्लेस पे आप डी रखेंगे क्योंकि यहाँ पे प्रोनाउन का यूज किया गया है, यहाँ पे प्रोनाउन का यूज किया गया है, यहाँ पे प्रोनाउन का यूज किया गया है, इसका मतलब इससे पहले कोई ना कोई नाउन यूज कर दिया गया है और वो नाउन क्या है, एन ओल्ड मैन। तो एन ओल्ड मैन है तो इस, और यह किस में आया है, डी में, तो आपके ऑप्शन बी नहीं होंगे और आपके ऑप्शन सी नहीं होंगे। अब बचे दो डी से स्टार्ट वर्ड। ओके, अब देखते हैं कौन सा इसमें करेक्ट होगा। One day an old man came to the jungle, एक बूढ़ा व्यक्ति जो जंगल में गया, यह पहले स्थान पे होगा। उसके बाद अब देखते हैं यहाँ पे सी या तो स्टार्ट होगा, he found the two children and the basket, यानी कि वह दो बच्चों को और एक बास्केट को पाया, या तो सी होगा और या तो यहाँ पे बी यदि होगा तो he took them away to his hut. Okay, वह उन लोगों को झोपड़ी में लेके गया, किनको, इन बच्चों को लेके गया और बास्केट को, तो यानी कि सी जो है वो पहले आएगा, इसलिए ऑप्शन फर्स्ट करेक्ट होगा। इस तरीके से आप जल्दी से सॉल्व कर सकते हैं सेंटेंस को पकड़ करके। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और नेक्स्ट जो है वो करेक्ट एंटोनिम बताना है, यानी कि अपोजिट वर्ड मीनिंग बताना है, और आपके वर्ड है प्रीसियस। प्रीसियस का मतलब क्या होता है? प्रीसियस का मतलब होता है कीमती, कीमती या फिर महंगा कह सकते हैं। ओके, महंगा, तो महंगा का क्या होता है? अपोजिट वर्ड मीनिंग सस्ता होता है। ओके, अब ऑप्शन देखते हैं। रेयर का मतलब होता है जो कहीं कहीं मिले, आपको काफी मुश्किल से मिले, तो वो चीज काफी कॉस्टली होता है। ओके, तो ऑप्शन फर्स्ट जो होगा वो तो नहीं होगा। कॉस्टली का मतलब कीमती होगा, ये तो इसका सिमिलर वर्ड मीनिंग हो जाएगा। और फोर्थ नंबर सिंपल भी नहीं होगा, सिंपल का मतलब होता है साधारण। लेकिन ऑप्शन थर्ड को देखते हैं, यहाँ पे चीप, चीप का मतलब होता है सस्ता, और सस्ता का मतलब होता है आपको सस्ता, तो यही होगा आपका करेक्ट एंटोनिम यानी कि अपोजिट वर्ड मीनिंग। ओके, तो इस तरीके से सॉल्व करते हैं, ऑप्शन थर्ड जो है करेक्ट है। और आज का लास्ट क्वेश्चन है आपको फिल इन द ब्लैंक्स है, I should have stopped them then and there but it never even blank है to me that I should. Okay, तो सेंटेंस को पढ़ने की कोशिश करते हैं और इसको फिलअप करने की कोशिश करते हैं, यानी कि आई शुड हैव स्टॉप्ड यानी रो, मुझे रोक देना चाहिए था उन्हें, देन एंड देयर वहीं के वहीं, but it never, but it never even यानी कि मुझे रोक देना चाहिए था लेकिन ऐसा नहीं हुआ। तो होने के लिए हम दो वर्ड को यूज करते हैं। ओके, घटित होने के लिए या तो हैपेंड का या फिर अकॉर्ड का। अकॉर्ड का मतलब दिख जाए, तो ये दोनों ऑप्शंस तो हैं वो कैसे भी नहीं होंगे। अब देखते हैं आगे पढ़ते हैं, but it never even to me that I should. Okay, यानी कि मतलब मैंने वो नहीं कर पाया जो कि घर वहां पे रोक देना चाहिए था। तो यहाँ होने के लिए दर्शाता है तो हम हैपेंड का यूज कर सकते हैं, लेकिन जब कोई वर्क घटित हो रहा हो तो उसके लिए यूज करते हैं हैपेंड का। लेकिन जब, जब कोई दिखावा के लिए यानी कि कोई घटना घट रही हो तो उसके लिए ऑकवर्ड का यूज करते हैं। ओके, तो ऑप्शन सेकंड जो होगा इसमें करेक्ट फील होगा, करेक्ट होगा ऑकवर्ड ही। ओके, ऐसे ऐसे ऑप्शन दिए जाते हैं जिससे आप कंफ्यूज हो जाएंगे, लेकिन ऑप्शन सेकंड जो है वो करेक्ट होगा। यहाँ पे टोटल क्वेश्चंस खत्म हुए, टोटल 20 क्वेश्चन थे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। आपको डिटेल वाइज यहाँ पे आप लोगों ने एनालिसिस के साथ इसे देखा है। आप इसका PDF भी डाउनलोड कर सकते हैं। PDF डाउनलोड करने के लिए टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें। यहाँ पे आपको daily the Hindu editorial vocabulary का PDF मिल जाता है बाइलिंगुअल, और उसमें आपको 3 से 4 साइनोनिम्स भी इंक्लूड रहते हैं, तो वोकैबुलरीज के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। ओके, Telegram चैनल को ज्वाइन कर लें। मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लें और मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए थैंक यू।